Hello friend, free online macaron course में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके पास इस वीडियो में यूनिक फ्लेवर के साथ बबलगम मैक्रोन्स की रेसिपी लेकर आए हैं। बबलगम मैक्रोन्स खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी होते हैं कि आप बबलगम मैक्रोन्स बनाने के बाद और खाने के बाद बार बार बनाना पसंद करोगे। टेस्टी टेस्टी बबलगम मैक्रोन बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए देर किस बात की है, जल्दी जल्दी बनाना शुरू करते हैं। बबलगम मैक्रोन्स कैसे बनाए जाते हैं। फ्रेंड, बबलगम मैक्रोन्स की फीलिंग बनाने के लिए हमने वाइट मेल्ट चॉकलेट ली है। फ्रेंड, चॉकलेट को जल्दी और आसान तरीके से कैसे मेल्ट किया जाता है इसकी वीडियो हमने अपने चैनल पर डाल रखी है। चॉकलेट को जल्दी और आसान तरीके से कैसे मेल्ट करें उसका लिंक हमने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है। अब आपको बबल गम फिलिंग बनाने के लिए WHITE CHOCOLATE GANACHE बनानी है। WHITE CHOCOLATE GANACHE बनाने के लिए आपको होममेड अमूल क्रीम या रेडीमेड अमूल क्रीम लेनी है। होममेड अमूल क्रीम कैसे बनाई जाती है उसकी रेसिपी हमारे चैनल पर दी गई है। होममेड अमूल क्रीम की वीडियो का लिंक हमने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। होममेड अमूल क्रीम को आप अपने घर पर पाँच मिनट में ही आसान तरीके से बना सकते हैं। अमूल क्रीम और मेल्ट चॉकलेट आपके रूम टेम्परेचर पर होने चाहिए। डाली गई अमूल क्रीम और मेल्ट चॉकलेट को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। फ्रेंड, अमूल क्रीम के मेल्ट चॉकलेट में मिक्स हो जाने के बाद अगर आपकी चॉकलेट गनाश लूज है तो आप अपनी चॉकलेट गनाश को फ्रिज में पंद्रह मिनट के लिए सेट होने के लिए रख दें। ये देखिए फ्रेंड, फ्रिज में पंद्रह मिनट के लिए चॉकलेट गनाश को रखने से हमारी चॉकलेट गनाश अच्छे तरीके से सेट हो गई है। फ्रेंड, बबल गम फिलिंग बनाने के लिए हमारी WHITE CHOCOLATE GANACHE बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड, बबल गम मैक्रोन्स बनाने के लिए हमने एगलेस MACARON SHELLS लिए हैं। एगलेस MACARON SHELLS कैसे बनाए जाते हैं उसका लिंक हमने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। बबल गम मैक्रोन्स बनाने के लिए आप अपने मैक्रोन सेल्स कोई से भी कलर के या फिर किसी भी शेप के बना सकते हैं। आपको अपने सभी मैक्रोन सेल्स के ऊपर डिजाइन बनाने के लिए एडिबल मार्कर यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास एडिबल मार्कर नहीं है तो आप डार्क चॉकलेट ले लें। डार्क चॉकलेट को मेल्ट करना है। चॉकलेट को कैसे मेल्ट किया जाता है उसका लिंक हमने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। मैक्रोन सेल्स के ऊपर डिजाइन बनाने के लिए आपको अपनी मेल्ट डार्क चॉकलेट को पाइपिंग बैग में भरना है। मेल्ट चॉकलेट को पाइपिंग बैग में भरने से पहले अगर आपके यहाँ का मौसम ठंडा है तो मेल्ट चॉकलेट गर्म होनी चाहिए। अगर आपके यहाँ का मौसम गर्म है तो आपकी मेल्ट चॉकलेट रूम टेम्परेचर पर होनी चाहिए।
मेल्ट चॉकलेट को पाइपिंग बैग में भरने के बाद पाइपिंग बैग के आगे के पॉइंट को बारीक सा कट करना है MACARON SHELLS पर डिज़ाइन बनाने के लिए। MACARON SHELLS पर डिज़ाइन बनाने के लिए आपको एक MACARON SHELLS लेना है। MACARON SHELLS के बीच में डॉट रखनी है इस तरह से मेल्ट चॉकलेट की। आप अपने MACARON SHELLS पर कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हैं। फ्रेंड, हमने अपने मैक्रोन कोर्स में MACARON SHELLS के ऊपर अलग अलग तरीके के डिज़ाइन बना रखे हैं। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर मैक्रोन कोर्स में जाकर अलग अलग टाइप के डिज़ाइन देख सकते हैं। MACARON SHELLS के ऊपर बनाए गए डिज़ाइनों को देखने के बाद आप अपनी पसंद से कैसा भी डिज़ाइन बना सकते हैं। इस तरह से आपको अपने सभी MACARON SHELLS के ऊपर मेल्ट चॉकलेट से डिज़ाइन बनाना है। फ्रेंड, BUBBLEGUM MACARONS बनाने के लिए आप अपने MACARON SHELLS को बिना डिज़ाइन के प्लेन भी रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपने सभी MACARON SHELLS के ऊपर मेल्ट चॉकलेट से डिज़ाइन बना दिया है। फ्रेंड, MACARON SHELLS के ऊपर डिज़ाइन बनाने के बाद और डिज़ाइन के सूख जाने के बाद ही MACARON SHELLS पर फिलिंग करनी है। फ्रेंड, MACARON SHELLS के ऊपर डिज़ाइन बनाने के बाद अब आपको बबल गम फिलिंग बनाने के लिए WHITE CHOCOLATE GANACHE लेनी है। फ्रेंड्स, अगर आपकी चॉकलेट गनाश रखे हुए मौसम के अकॉर्डिंग टाइट हो गई है तो आप अपनी चॉकलेट गनाश को माइक्रोवेव में 10 सेकंड के लिए रखें। 10 सेकंड माइक्रोवेव करने से आपकी गनाश टाइट से लूज हो जाएगी। बबल गम फिलिंग बनाने के लिए आपको फूड जेल कलर लेना है। बबल गम फिलिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ब्लू कलर लिया है। ब्लू कलर की दो ड्रॉप डालनी है। कलर को और गनाश को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। कलर के अच्छे तरीके से मिक्स हो जाने के बाद अब आपको अपनी बबल गम फिलिंग बनाने के लिए बबल गम एसेंस डालना है। बबल गम एसेंस आप कोई सी भी कंपनी का ले सकते हैं। एसेंस को अच्छे तरीके से गनाश के साथ मिक्स करना है। एसेंस के मिक्स हो जाने के बाद आपकी फ्रेंड बबल गम फिलिंग बनकर तैयार हो गई है। MACARON SHELLS के ऊपर फिलिंग करने के लिए आपको अपनी बबल गम फिलिंग को पाइपिंग बैग में भरना है। ये देखिए फ्रेंड, हमने बबल गम फिलिंग को पाइपिंग बैग में भर लिया है। पाइपिंग बैग के आगे के पॉइंट को कट करना है MACARON SHELLS के ऊपर फिलिंग करने के लिए। BUBBLEGUM MACARONS बनाने के लिए आपको एक MACARON SHELLS लेना है। MACARON SHELLS की दूसरी साइड पर बनी हुई बबल गम फिलिंग से फिलिंग करनी है।
फीलिंग आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। MACARON SHELLS पर फिलिंग करने के बाद आपको दूसरा MACARON SHELLS लेना है और फिलिंग के ऊपर रखना है। फिलिंग के ऊपर MACARON SHELLS को हल्का सा प्रेस करना है हल्के हाथ से। इस तरह से फ्रेंड आपका BUBBLEGUM MACARONS बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आसान तरीके से आप अपने घर पर BUBBLEGUM MACARONS बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको अपने सभी BUBBLEGUM MACARONS बनाकर तैयार करने हैं। फ्रेंड, BUBBLEGUM MACARONS को आप एयर टाइट बॉक्स में करके 10 से 15 दिन के लिए आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रेंड, मैक्रोन कोर्स में हमने अलग-अलग टाइप के अलग-अलग फ्लेवर में MACARONS बना रखे हैं। उन सब की वीडियो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर मैक्रोन कोर्स में देख सकते हैं। फ्रेंड, अलग-अलग फ्लेवर में MACARONS बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बस आपको एगलेस MACARON SHELLS बनाने आने चाहिए। एगलेस MACARON SHELLS भी बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। बस एगलेस MACARON SHELLS बनाते समय आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना होगा। एगलेस MACARON SHELLS बनाते समय आपको हर टिप्स को ध्यान में रखकर ही एगलेस MACARON SHELLS बनाने हैं। फ्रेंड, मैक्रोन कोर्स में लास्ट टाइम हमने रोजी रेड फ्लेवर में MACARONS बनाए थे। रोजी रेड मैक्रोन सभी लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आए। रोजी रेड फ्लेवर के बने हुए MACARONS खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। रोजी रेड MACARONS का लिंक हमने अपनी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। इस तरह से आपको अपने सभी MACARON SHELLS पर बबल गम की फिलिंग करनी है और BUBBLEGUM MACARONS बनाकर तैयार करने हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपने सभी MACARON SHELLS पर बबल गम की फिलिंग करके BUBBLEGUM MACARONS बनाकर तैयार कर दिए हैं। मैं आपको एक BUBBLEGUM MACARON पास से दिखाती हूँ कि देखिए हमारा BUBBLEGUM MACARON देखने में कितना ज़्यादा सुंदर दिखाई दे रहा है। BUBBLEGUM MACARON देखने में जितना ज़्यादा सुंदर दिखाई देता है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी होता है। एक MACARONS को मैं कट करके दिखाती हूँ कि ये कट करने के बाद भी BUBBLEGUM MACARONS देखने में कितना ज़्यादा सुंदर दिखाई देता है। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपने MACARONS को कट कर लिया है। अंदर से देखिए, अंदर से भी हमारा MACARONS कितना ज़्यादा सुंदर दिखाई दे रहा है कट करने के बाद। इस तरह से आप अपने घर पर जल्दी और आसान तरीके से BUBBLEGUM MACARONS बनाकर तैयार कर सकते हैं। बबलगम फ्लेवर में बने हुए MACARONS बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। फ्रेंड, अगर आपको हमारे BUBBLEGUM MACARONS की वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहेगा। इस वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर लिखिएगा कि आपको हमारे यूनिक फ्लेवर में बने हुए बबल गम मैक्रोन्स की रेसिपी कैसी लगी। फ्रेंड, मैक्रोन कोर्स में दी गई सभी रेसिपी को और इस यूनिक फ्लेवर में बनाई गई बबल गम मैक्रोन्स की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम आपसे इस रेसिपी के साथ विदा लेते हैं। हम आपसे एक और नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। Bye bye.